अगर आप आधा चम्मच दालचीनी और आधा चम्मच शहद को एक साथ मिक्स करके सेवन करते हैं तो ये आपके के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद है, क्यों इसका सेवन करना चाहिए और साइंस इसके पीछे क्या कहती है। अगर मैं कुछ ऐसे हेल्थ एक्सपर्ट की बात करूं तो वो हमें बताते हैं कि शहद और दालचीनी का सेवन करने से हमारे शरीर में कई बड़े फायदे हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि ये जो हमें दिमाग से संबंधित बीमारी में काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है, साथ ही साथ इसमें एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से हमारे शरीर के अंदर अगर सूजन हो रही है तो सूजन को धीरे धीरे कम करता है। लिवर और किडनी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। इसके अलावा ये जो हमें कई बड़े कैंसर से बचाने का काम करता है, ये जो है कैंसर सेल्स को वहीं ब्लॉक कर देता है। इसके अलावा स्किन से रिलेटेड भी समस्याओं में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है और कई ऐसे कफ सिरप में शहद को एज ए एक्टिव इंग्रेडिएंट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रेजेंट है। और जब मैंने भी इन सारी चीज़ों के ऊपर स्टडी किया, कुछ ऐसे रिसर्च पेपर पढ़े, तो मुझे भी ये बात समझ में आई कि अगर आप शहद और दालचीनी का सेवन करते हैं ना तो आपके शरीर में ये सारे फायदे भरपूर मात्रा में मिलने वाले हैं। तो क्या होगा अगर आप शहद और दालचीनी का सेवन एक साथ मिला करके करेंगे तो, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग या तो शहद का सेवन करें या तो दालचीनी का सेवन करें, लेकिन जब आप इन दोनों का सेवन एक साथ मिला करके करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन दोनों का सेवन मिला करके करने से आपके शरीर में क्या-क्या फ़ायदे आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट जानते हैं शहद और दालचीनी के फ़ायदों के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको कुछ बड़े फ़ायदों के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो सबसे पहला बेनिफिट है कि हृदय संबंधित बीमारी होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। अगर आप शहद और दालचीनी को एक साथ मिला करके सेवन करते हैं तो इसकी वजह से हमारे शरीर में जो बुरा कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसको कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। ये जो बुरा कोलेस्ट्रॉल लेवल है इसको कम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। अगर ये हमारे शरीर में बढ़ता हुआ रहा तो इसकी वजह से हृदय संबंधित बीमारी होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, हार्ट अटैक का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और साथ ही साथ हमारे शरीर में जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसको भी बढ़ाने का काम जो है वो काफ़ी अच्छी तरीके से करता है, जिससे कि हमारा जो हृदय है वो अच्छी तरीके से काम कर पाता है और यहाँ तक कि स्ट्रोक जैसे खतरे को भी कम कर देता है और हमारे शरीर में ब्लड क्लोट को भी बनने नहीं देता है। तो आप सिंपली शहद और दालचीनी की मदद से अपने हृदय को भी हेल्दी रख सकते हैं। यहाँ पर जो दूसरा बेनिफिट है कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट की जो मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है और एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट होने की वजह से हमें मल्टीपल हेल्थ बेनिफिट देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमारे बॉडी में जो हार्मफुल फ्री रेडिकल्स है जिसकी वजह से हमें कई बड़ी बीमारी हो सकती है। तो अगर आप शहद और दालचीनी का सेवन एक साथ मिला करके करते हैं तो इसकी वजह से ये जो फ्री रेडिकल्स है ये न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, जिससे कि हम कई बड़ी बीमारियों से बच पाते हैं। जैसे कि हमें कभी कैंसर जैसी बड़ी बीमारी नहीं होगी, हमें कभी ब्लड प्रेशर से रिलेटेड भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, हमें कभी डायबिटीज़ जैसी बड़ी बीमारी नहीं होगी, हमें हृदय संबंधित बीमारी में भी काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है। तो आप शहद और दालचीनी का सेवन करके अपने शरीर को काफ़ी सारे मल्टीपल हेल्थ बेनिफिट जो है वो दे सकते हैं। यहाँ पर जो तीसरा बेनिफिट है कि पेट से रिलेटेड भी समस्याओं में हमें काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। जैसे कि अगर आपको पेट में हल्का हल्का दर्द होता है, पेट आपका सही तरीके से साफ नहीं हो पा रहा, या फिर आपको गैस ज़्यादा बनता है, आपको उल्टी जैसा मन रहता है, तो आपको शहद और दालचीनी का सेवन जरूर करना चाहिए, जिससे कि इन सारी प्रॉब्लम में आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। यहाँ पर जो फोर्थ पॉइंट है कि वेट लॉस में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। यहाँ पर देखिए अभी तक ऐसा कोई रिसर्च सामने नहीं आई है कि जिसमें कहा जा सके कि अगर आप शहद और दालचीनी का सेवन करें तो इससे आपका वजन कम होता है, लेकिन ये आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है कि अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आप वेट लॉस डाइट में इस शहद और दालचीनी को ज़रूर ऐड करें, जिससे कि आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। और वीडियो के शुरुआत में भी मैंने आपको काफ़ी सारे फ़ायदे बताए थे, तो ये जितने भी फ़ायदे आपको नज़र आ रहे हैं, आपको ये सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं। बस आपको शहद और दालचीनी का सेवन करने का सही तरीका के बारे में पता होना चाहिए। तो अब बात कर लेते हैं कि शहद और दालचीनी का इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। तो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है, बिल्कुल ध्यान से सुनिए जो भी बातें मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर सिंपली आपको एक चम्मच में आधा चम्मच जो है आपको दालचीनी उसमें डाल लेना और साथ ही साथ आपको ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके शहद डालना है। जैसे ही वो चम्मच पूरा फुल हो जाए उसके बाद शहद डालना आपको बंद कर देना और एक स्टिक की मदद से या फिर कोई और चीज़ आपके पास हो उसकी मदद से आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा उसके बाद आपको इसका सेवन कर लेना है और सेवन करने के बाद आपको हल्का सा बिल्कुल गर्म पानी जो है वो आपको साथ में पी लेना है। पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, पीने लायक पानी होना चाहिए, वैसा आपको पानी जो है वो पीना है। ज़्यादा गर्म पियेंगे तो फिर आपको नुकसान करेगा, इस बात का ध्यान रखें। इसलिए जो पानी आप पी सकते हैं एक बारी में उतना गर्म पानी जो है वो होना चाहिए। बस आपको इस तरीके से सेवन करना है जिससे कि आपको इस जितने भी फ़ायदे बताएं सारे फ़ायदे एक एक करके मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन सेवन आपको कब करना है ये भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो शहद और दालचीनी का सेवन करने का जो सही टाइम है कि अगर आप सुबह सुबह खाली पेट अगर इसका सेवन करते हैं तो आपको प्रॉपर हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो आप सुबह खाली पेट इस चीज़ का सेवन करें और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से इन दोनों को मिक्स करके हल्का सा आपको गर्म पानी साथ में पी लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा ईजी प्रोसेस है, इस तरीके से आप डेली बेसिस पर सेवन कर सकते हैं। तो सेवन करने से पहले भी आपको कुछ ज़रूरी बातें जो हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए, कहीं किसी तरीके से शहद दालचीनी आपको नुकसान ना कर दे। तो यहाँ पर जो सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जो शहद और दालचीनी आप इस्तेमाल करेंगे वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रोसेस्ड हनी मिलता है और दालचीनी भी अच्छी क्वालिटी का नहीं मिलता है। अगर आपने उस तरीके का सेवन किया तो आपको प्रॉपर तरीके से फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। तो आपको ओरिजिनल एकदम अच्छी क्वालिटी का ही आपको शहद और दालचीनी जो है वो ख़रीदना है मार्केट से, जिससे कि आपको इसके मैक्सिमम बेनिफिट जो है वो मिलेंगे। यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है कि अगर आपका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है, रेगुलर बेसिस पर दवाई ले रहे हैं, तो आपको शहद और दालचीनी को रेगुलर बेसिस पर इस्तेमाल करने से पहले आपको एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछना है। और यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि आप में से काफ़ी सारे लोग साबुत दालचीनी का इस्तेमाल करते हैं, तो आपको साबुत दालचीनी का इस्तेमाल नहीं करना है, आपको दालचीनी का जो पाउडर आता है उसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको देखने को मिलता है। तो ये कुछ बातें थी जो बातें आपको ध्यान रखनी है। बाकी हर कोई इस शहद और दालचीनी का इस्तेमाल जो वो कर सकता है, जिससे कि आपको इसके फ़ायदे जो है कुछ ही दिन में आपको दिखना जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी। फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।